अब हमारे साथ बातचीत करने के लिए हैं भव्य। भव्य आईएमसी जो इंडियन इंस्टीट्यूट मास कम्युनिकेशन संस्थान से पढ़े हैं, इंग्लिश जर्नलिज्म कर रहे हैं दिल्ली में। और मैं जब हरियाणा आया तो उनसे औचक ही मुलाकात एक तरीके से हो गई। और ये एक वाकया सुना रहे थे, किस्सा सुना रहे थे कि पिछली बार किस तरीके से मनोहर लाल खट्टर जब यहाँ से चुनाव लड़ने जा रहे थे, उससे पहले ही लगभग तय हो गया था कि वो अगर जीतते हैं तो मुख्यमंत्री बनेंगे, मंत्री तो कम से कम बनेंगे ही, मगर मुख्यमंत्री बनेंगे। उस किस्से के बारे में कुछ बताइए भव्य।
अ, वो किस्सा दरअसल मेरे पड़ोसी हैं, मतलब मुंह बोले चाचा हैं, जो कि संघ से काफ़ी समय से जुड़े हुए हैं। तो कुछ समय मतलब 2014 में ही जब चुनाव होने थे नवंबर में, तो उससे तकरीबन एक डेढ़ महीना पहले जब वो कार्यकर्ताओं के यहाँ जा रहे थे, जो संघ से जुड़े बड़े सरकार्यवाह हैं, कार्यवाह हैं, जो लोग जुड़े हुए हैं, उनके घर जा रहे थे। तो वैसे ही उस दौर में वो चाचा के यहाँ भी आए और चाचा ने आसपास के लोगों को बुलाया हुआ था, पापा को भी बुलाया हुआ था, तो मैं भी गया।
हम्म।
और क्योंकि मैं नया नया पत्रकारिता से जुड़ा था कमल जी के साथ ही, तो उस समय जब बैठे वहाँ कमरे में, तो जब बातचीत हुई तो चाचा ने सबका परिचय करवाया और बताया कि चूँकि अभी कैंडिडेट्स अनाउंस होने हैं, लेकिन पूरी उम्मीद है कि यहाँ टिकट जो है करनाल से इन्हीं को ही मिलेगी।
हम्म। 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 हम्म।
तो लेकिन वही है कि हम तो शहर वाले बिजी थे, एक, जो नेता लोग थे बीजेपी के, उनमें ढूंढने की किसको मिलेगी किसको मिलेगी।
हम्म हम्म हम्म।
लेकिन वही हुआ कि अचानक से एक कैंडिडेट आया, रोहतक के रहने वाले, पैराशूटेड कैंडिडेट कह सकते हैं हम उन्हें, और सीधा करनाल में जब आए तो वो घूमने लगे।
हम्म।
और चाचा ने उसी समय मुझे जब कहा ना कि सबको सबको ही कहा एक तरह से, और मुझे भी कहा कि इनसे मिल लीजिए और आने वाले कैंडिडेट तो यही हैं, विधायक तो यही हैं, और हो सकता है मुख्यमंत्री बन जाए, मुख्यमंत्री नहीं तो मंत्री तो पक्के ही हैं।
हम्म। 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 हम्म।
तो हम उस समय तो चलो हंस के बाल टाल दी, चलो ठीक है, जैसे नॉर्मल बात होती है वैसे यही बात होगी।
हम्म।
और एक महीने बाद सब हमारे सामने था।
अच्छा, ये क्या हमेशा से बीजेपी का स्ट्रांग होल्ड रहा है कि एक ऐसे व्यक्ति को, चूंकि मैं जो मेरी सीमित जानकारी है हरियाणा के बारे में, जो मैं अभी किताबों से पढ़ रहा हूँ, जो मैं के अखबारों से पढ़ रहा हूँ, करनाल जो एक पूरी कॉन्स्टिट्यूएंसी है, करनाल पूरा जिला है, वहाँ पंजाबी कम्युनिटी का भी अपना एक तरीके का, और खट्टर जो हैं उनके साथ एक पंजाबी टैग जो है चस्पा है, तो और उसकी वजह से हरियाणा के जो का जो लोकल सेंटिमेंट है उससे वो उस तरीके से नहीं जुड़ पाते, या फिर जो यहाँ का एक तरीके से जाट सेंट्रिक पॉलिटिक्स है वो भी कहीं ना कहीं उनका विरोध करती है, उनकी खिलाफत करती है, तो ये भी वजह उनके जीतने में आप देखते हैं।
हम्म। देखा जाए 2014 में ऐसा कुछ जो कास्ट लाइंस पे जो डिफरेंसेस थे वो नहीं थे। वो जो सब उभर के आया वो जाट आंदोलन के बाद उभर के आया कि अब जो पॉलिटिक्स थी वो कास्ट सेंट्रिक हो चुकी थी। उस समय इतना नहीं था, उस समय तो बस यही था कि 10 साल हुड्डा ने जो सरकार चलाई है, अब वही जैसे सेंटर में बात थी कि बदलाव की, स्टेट में भी ऐसा ही कुछ उम्मीद थी, बदलाव की ज़रूरत ऐसी मानी जा रही थी।
हम्म हम्म हम्म। हम्म
जो कास्ट लाइन वाली बात मैंने आपको बताई, 2016 के बाद जो उभरी बात और फिर उसका हमें लगा कि जो उसका खामियाजा होगा वो लोकसभा चुनाव में देखने को मिलेगा कि जो स्ट्रांग होल्ड्स हैं एक पर्टिकुलर कम्युनिटी के, रोहतक एरिया जो लगता है, रोहतक, सोनीपत, भिवानी, रेवाड़ी, वहाँ हमें लगा कि वो चीज़ देखने को मिलेगी।
अच्छा। हम्म। हम्म हम्म हम्म
लेकिन चौंकाने वाली बात यह निकली कि लोकसभा चुनावों में भी वहाँ की जो सीटें थी वहाँ भी बीजेपी ने अच्छी जीत, अच्छे मार्जिन से जीत हासिल की थी। और ख़ासकर कि रोहतक, जो कि भूपेंद्र सिंह हुड्डा के जो पुत्र हैं दीपेंद्र सिंह हुड्डा, जिन्होंने 2014 की मोदी वेव में भी जीत हासिल की थी, इस बार वो भी हार गए।
जी। हम्म
और वहाँ से जो सांसद बने अरविंद शर्मा, वो पहले करनाल से सांसद थे और वो पंजाबी कम्युनिटी से हैं।
अच्छा अच्छा।
तो ऐसा कुछ अब देखने को नहीं मिला, हमें उम्मीद थी कि ऐसा होगा, लेकिन अब विधानसभा चुनावों में भी जहाँ तक लगता है अब वो बात नहीं रही कि कास्ट लाइंस पे डिफरेंसेस उभर के आए हैं। वैसा जैसे अब यूपी चुनावों में भी हमने देखा था कि हमें लगा था कि जो गठबंधन हुआ है, महागठबंधन हुआ, हमें देख हमें लगा था कि वही जो कास्ट वाली बात होगी कि यही कास्ट के लोग इस समाजवादी को पोस्ट करेंगे, पर्टिकुलर कास्ट के जो लोग हैं वो बसपा को वोट करेंगे, लेकिन ऐसा हमें देखने को नहीं मिला।
हम्म हम्म। हम्म।
अच्छी संख्या में यादव वोट्स जो थे वो बीजेपी को ट्रांसफ़र हुए, आपने ये बात नोट की होगी।
हम्म। हम्म।
और यही हमने पूर्वांचल में भी हमें ये देखने को मिला, गाजीपुर सीट पे जहाँ मनोज सिन्हा लड़े थे, लेकिन वो हार गए।
हम्म हम्म। हम्म।
अब वही बातें हैं कि वो आ,
जैसे 370 को लेकर के हमेशा हर जगह बात होती है। हरियाणा में जब 370 खत्म किया गया तो सारी पॉलिटिकल पार्टी, चाहे वो कांग्रेस हो, आईएनएलडी हो, जजपा हो, इन सारे लोगों ने उसका स्वागत किया।
हाँ।
और मुझे लगभग निन्यानवे के आसपास का चुनाव याद आता है, जो यहाँ के स्टेट पॉलिटिक्स के हिसाब से भी निर्णायक रहा था कि उस समय कारगिल वॉर के जो भी शहीद आ रहे थे यहाँ पर, आप कारगिल वॉर मेमोरियल भी दिखा रहे थे बीते रात, तो उसको लेकर के फिर एक सेंटिमेंट वहाँ हावी हुआ।
हम्म।
उसी तरीके से यहाँ पर पुलवामा के बाद जिस तरीके से सर्जिकल स्ट्राइक, और बीती आज सुबह भी जब हम लोग देख रहे थे टीवी, तो उसमें प्रधानमंत्री तीन साल सर्जिकल स्ट्राइक के गिनवा रहे थे। तो ये सेंटिमेंट भी, चूँकि हरियाणा से फौज में बहुत सारे लोग जाते हैं, तो क्या आप इसका असर बीजेपी के पक्ष में फायदे में होते देख रहे हैं या दूसरी पॉलिटिकल पार्टीज भी?
बिल्कुल, इसमें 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 कोई दो राय नहीं कि इसका फ़ायदा, चूँकि सेंटर में जो गवर्नमेंट है उस हिसाब से स्टेट में उसी गवर्नमेंट को फ़ायदा पहुंचेगा। और आपने बोला कि जैसे ऑपोजिशन में कोई ऐसा वो, जैसे हमें सेंटर में कांग्रेस में डिफरेंसेस देखने को मिले कि ज्योतिरादित्य सिंधिया, मनोज दियोड़ा जो थे, सर्जिकल सॉरी जो हुआ 370 का पक्ष रख रहे, मतलब उसका विरोध नहीं कर रहे थे।
जी। हम्म हम्म
यहाँ स्टेट में भी हुड्डा ने जिस तरह से सपोर्ट किया तीन सौ सत्तर को, और उसके बाद जो एनआरसी को जैसे सपोर्ट किया, क्योंकि दिल्ली में बड़े नेताओं के सेंट्रल लीडर्स के, गुलाम नबी आज़ाद के साथ बैठे उन्होंने एनआरसी का सपोर्ट किया, वो स्टेट में वैसा पॉलिटिक्स नहीं देखने को मिलता जैसा कि सेंटर में जिस तरह से कांग्रेस विरोध कर रही थी, एक तरह से 370 का भी तरीका जो अपनाया गया उसका विरोध किया, एनआरसी का विरोध किया, उस लाइंस पे स्टेट पे ऐसा विरोध कोई नहीं था।
हम्म। हम्म हम्म हम्म।
यहाँ तक कि दुष्यंत चौटाला ने जीरो जेजेपी पार्टी के जो प्रमुख हैं उन्होंने भी 370 का समर्थन किया, क्योंकि कारण सीधा सीधा यही है क्योंकि स्टेट से फौज में काफ़ी संख्या में लोग जाते हैं।
जैसे मैं अंतिम सवाल की ओर बढ़ूंगा भव्य, कि आप एक तरीके से दिल्ली सेंट्रिक मीडिया में काम करते हैं, वहाँ आप योगेंद्र यादव को एक स्पेस लेते देखते हैं या आम आदमी पार्टी को एक स्पेस लेते देखते हैं, मगर क्या हरियाणा, चूँकि आपने हरियाणा की न्यूज़ इंडस्ट्री के बीच में भी काम किया है का बहुत नज़दीकी से, तो क्या आप उनको किसी तरीके का यहाँ वोट शेयर लेते देखते हैं या आपके नज़र में कहीं दिख रहा है, या सिर्फ वो मीडिया स्पेस लेकर के ही शांत हो जाएंगे?
हाँ। देखा जाए योगेंद्र यादव एक टीवी का चेहरा ही बन के रह गए हैं, क्योंकि उन्होंने अपना पार्टी शुरू की थी स्वराज अभियान, ये सोच के कि जो किसानों का वोट है, जो मजदूरों का वोट है, वो हासिल कर लेंगे। लेकिन शुरू से ही हरियाणा में जो आईएनएलडी पार्टी रही है वो किसानों की हितैषी पार्टी अपने आप को मानती है और रही भी है उन्होंने, और ज़्यादातर जो किसान वोट रहा है वो आईएनएलडी को जाता रहा है।
हम्म।
और आपने बात की आम आदमी पार्टी की और जेजेपी की,
अब भी जाएगा या वो जजपा के टूट फूट के बाद?
ये बट चुका है वोट। ऑपोजिशन वाली बात ना एक तरह से कांग्रेस में हम उम्मीद, अभी भी उम्मीद जगी है, क्योंकि जिस तरह से गुटबाजी हमने देखने को मिली थी, तीन तीन चार चार गुट बने हुए थे, हुड्डा का अलग, सुरजेवाला का अलग, अशोक तंवर का अलग, किरण चौधरी का अलग, तो ऐसा सब कुछ सामने था कि ये सब लोग भी समझ रहे थे कि कांग्रेस तो कुछ रहा ही नहीं, कांग्रेस ए बी सी डी हो गया है यहाँ तो।
हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म
अब वो थोड़ा चुनावों से पहले जिस तरह से अशोक तंवर को हटा के हुड्डा को कमान, कुमारी शैलजा को कमान दे दी गई, हुड्डा को भी तो एक अच्छी जिम्मेदारी दी गई, कैप्टन अजय यादव को बनाया गया, तो उस हिसाब से अब थोड़ी उम्मीद जगी है।
हम्म हम्म हम्म
और बात आपने योगेंद्र यादव और आम आदमी पार्टी की की कि आम आदमी पार्टी ने लोकसभा चुनावों में भी यहाँ पे कोशिश की थी, विधानसभा चुनावों में भी कोशिश की थी, यहाँ तक कि जींद
योगेंद्र। हम्म। मगर बीते लोकसभा चुनाव में उन्होंने जजपा को सपोर्ट किया था, गठबंधन में थे।
हाँ, उन गठबंधन गठबंधन की बात, जैसे दिल्ली में गठबंधन की बात चल रही थी कांग्रेस के साथ, वैसे भी इन्होंने यहाँ गठबंधन की बात देखी थी, लेकिन अभी कुछ आ, मुझे देखने को नहीं मिल रहा।
जी, जींद में जी।
और जो स्वराज अभियान की भी बात है तो अभी वो उन्होंने भी कोशिश की गांव-गांव जाकर, योगेंद्र यादव यहाँ करनाल में भी आए थे, अलग-अलग विधानसभाओं में घूमे, अपने जो जो उनके मुद्दे हैं, जो सरकार के जो खामियां हैं उनको गिनाया, लेकिन कुछ ज़्यादा सपोर्ट देखने को नहीं मिला।
जैसे जजपा जो मुझे, मैं दिल्ली से कम से कम देख पा रहा हूँ, एक यहाँ का यूथ उससे अपने आप को रिलेट कर रहा है, क्या वो वोट में कन्वर्ट होगा या वो ये यूं ही है कि सिर्फ सोशल मीडिया पर पे?
हाँ, सोशल मीडिया सीमित है, सोशल मीडिया सीमित है।
हाँ, क्योंकि जींद का जब जो उपचुनाव लड़ रहे हैं दुष्यंत, तो वहाँ ऐसा लगा कि वो अपने आप को चीफ मिनिस्टर कैंडिडेट ही प्रपोज करके और वो अगले विधानसभा चुनाव में और मजबूती से, हालांकि वो हार गए। और इस विधानसभा चुनाव में भी पहले उन बसपा के साथ जाने की बातचीत हुई थी, फिर शायद वो नहीं हो पा रही हैं चीज़ें।
नहीं नहीं, जींद जींद से दिग्विजय लड़े थे, उनके जो छोटे भाई हैं दुष्यंत के, दिग्विजय चौटाला, जींद से वो चुनाव लड़े थे।
हम्म। जी। अच्छा।
सेकंड पोजीशन पे आ गए थे क्योंकि पार्टी बने मेरे ख्याल से कुछ दो चार महीने ही हुए थे और सेकंड पोजीशन हासिल करना बहुत बड़ी बात थी उनके लिए, क्योंकि वहाँ से I N L D हमेशा सीट हासिल करती रही, जीतती रही है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और जहाँ तक कि आपने कार्यकर्ताओं की बात की है, जैसे अब हम I N L D के कुछ प्रोग्राम कवर करने जाते थे जब ये बाइफर्केशन से पहले I N L D जब अलग हुई, तो हम हम कार्यकर्ताओं का जुनून देखते थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
हम करनाल में बहुत रैली, जैसे इनका देवीलाल की जो जयंती मनाई जाती है तो बहुत बड़े स्केल पे प्रोग्राम होता है, स्टेट लेवल का प्रोग्राम होता है, तो हम कार्यकर्ताओं का जुनून देखते थे कि अगर दो किलोमीटर दूर भी अगर कोई कार्यकर्ता ड्यूटी पे खड़ा है तो वो अंत तक वहीं खड़ा रहेगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
आप किसी और प्रोग्राम में जाएं तो अगर किसी की ड्यूटी ट्रैफिक मैनेजमेंट में लगी है तो थोड़ी देर बाद वो सोचेगा कि मैं भी स्टेज पे जाऊं, मैं भी फूल माला चढ़ाऊं, मैं भी सुनूं, लेकिन नहीं, उन कार्यकर्ताओं में जुनून होता था।
हम्म। हम्म। हम्म।
अभी कमल सर भी बता रहे थे कि जिस तरह से कल चौटाला आए, I N L D के सुप्रीमो हैं अभी, तो वो कार्यकर्ताओं का जो वो जुनून था वो अब बट सा गया।
हम्म। जी जी।
कार्यकर्ता भी नाराज़ है, वो भी फंसे हुए हैं कि यहाँ जाएं या वहाँ जाएं।
हम्म। हम्म। हम्म।
कुछ लोग तो इलेक्शन से पहले चले गए, कुछ ने भाजपा ज्वाइन कर ली, लेकिन अभी भी कुछ मतलब I N L D का वो वर्चस्व रहा नहीं और जे जे पी का वो सोशल मीडिया सीमित ही है जहाँ तक मुझे लगता है।
हम्म। ठीक है, तो ये हम और भव्य से बात करते रहेंगे आगे भी। तब तक देखते रहिए The Bihar Mail. बहुत धन्यवाद।